हेलो स्टूडेंट्स, आपका हमारे Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम करेंगे अगर वस्तु अगर वस्तु वक्रता केंद्र पर हो, अवतल दर्पण के सामने वक्रता केंद्र पर हो तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, उसका डायग्राम किरण आरेख बनाएँगे उसका। तो क्या होगा, वही रूल्स है, अगर कोई रेखा समांतर आती है तो वो टकराने के बाद फोकस में से वापस जाती है। तो फर्स्ट रूल हमारा वही है। अब यहाँ से हमने एक पैरेलल रे ड्रा करनी है, ये स्ट्रेट आई और टकराने के बाद या फोकस में से बाहर जाएगी। फोकस वाले पॉइंट से कौन कौन से पॉइंट को मिलाया हमने, ये वाले पॉइंट पहले यहाँ पर मिलाया, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट इनको मिलाया। पहले स्ट्रेट सीधी आई समांतर, उसके बाद फोकस में से। और नेक्स्ट जो रे होती है वो उसका रूल ये है कि अगर कोई प्रकाश की किरण फोकस में से गुजरती है तो मिरर से टकराने के बाद, दर्पण से टकराने के बाद वह समांतर हो जाती है। तो इसलिए अगर हम फोकस में से कोई रेखा प्रकाश की किरण यहाँ पर आई तो यहाँ पर टकराने के बाद क्या होगा, वह समांतर हो जाएगी दर्पण के। और जहाँ पर ये दोनों रेखाएँ मिलेंगी वहाँ पर हमारा प्रतिबिंब बनेगा। तो हम देखते हैं प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बन रहा है। जो प्रतिबिंब है वह वक्रता केंद्र पर ही बना है। और इसकी स्थिति क्या है, पहले नंबर पर तो ये वक्रता केंद्र पर बना है, दूसरा यह उल्टा बना है और इसका जो आकार है वह वस्तु के आकार के बराबर ही है। और नेक्स्ट वीडियो के लिए आपको जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब वस्तु वक्रता केंद्र से परे हो तो प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, या फिर यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो अगर यहाँ पर आपको बॉक्स दिखाई दे रहा है थंबनेल वीडियो का। Thanks for watching.